तो दोस्तों आज इस वीडियो की थमनायल को देखकर आपको यह पता लग सुका होगा कि आम आज इस वीडियो में किस मोड के बारे में बात करने वाले हैं तो आपको यह वीडियो सुरू से लेकर अन तक step by step जरूर फॉलो करना है इस mode को download करने के लिए आपको एक वीडियो की link description में मिल देगी उस वीडियो के अंदर password और उनके description में इस mode की link होगी तो पहले से इस mode को download कर देना है download करने के बाद आपको मैं इस video में बताऊँगा कि उस mode को अपने इस game में add कैसे करना है तो वीडियो को full step by step जरूर देखना है वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करें channel पर नहीं है तो please channel को subscribe सबसे पहले आपको ZRC और एप को download कर देना है उसे download करने के बाद ओपन करने के बाद आपको download के option पर click कर देना है डाउनलोड के option पर click करने के बाद जो आपने mode download किया है उसे search करके search करना है तो आज हमारा इस वीडियो में हमने टाटा सिगना 48-25C truck mode के बारे में बताएंगे तो उस mode को download करने के बाद आपको इसे यहां पर search करके टूणना है तो हमारी यह mode है टाटा सिगना 48-25C इस पर आपको click करके एक्स्टेट यहर के option पर click कर दिना है यहां पर click करने के बाद जो आपको password उले उसे password को यहां पर paste कर दिना है फिर इसे एक्स्टेट कर दिना है तो हमारी यह white color की file है इस file को यहां से copy करना है इस white color की file को copy करने के बाद उपर download के option पर click करके आप main device में आ जाना है तो हम white color की file को cut कर देते हैं और अभी हम main device में आ जाते हैं यहां पर एक B.U.H.ID का folder है तो इस पर आपको click करके modes के option पर click कर दिना है और उस mode को यहां पर paste कर देना है इतना काम करने के बाद हमारा काम खतम फिर आपको gameplay करना है gameplay करने में थोड़ा loading का time लेगेगा तो प्लीज वेट इस पर कार interface open होग जाने के बाद आपको यहां garage का इस पर आपको click कर देना है और आपके mode so होंगे तो आपको आगे scroll down करते रहना है तो हमारे mode successfully add हो शुका है यह से permanent add करने के लिए use के option पर click कर देना है और livery add करने के लिए paint के option पर click करके high regulation पर click करके browse livery पर click करके device gallery को choose करके जो आपने लिवरी download की है उसे यहां पर search करके choose करना होता है तो हमारी यह लिवरी यह इस परकार से add हो जाती है इसे भी permanent add करने के लिए आपको apply के option पर click करके एक फिरी का add वास करना होता है फिर यह अमारी delivery successful add हो सुकी है वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like तन्यवाद